Rules of Success Rule number 11 for success is Prosperity Attitude Prosperity Attitude का मतलब है कि आपको हर चीज का शुक्र अदा करना है ध्यान रखिए शुक्र करने से आभार प्रकट करने से चीजे बढ़ती हैं नाशुक्री करने से चीजे घड़ती हैं नाशुक्री मतलब आप जिन चीज़ों का अभार प्रकट नहीं करते आप एहसान फरामोश एक होता है एहसान फरामोश एक होता है एहसान मनने वाला तो जो एहसान फरामोश होता है उसकी सारी चीजे घड़ती चली जाती है और जो शुक्र अदा करता है उसकी चीज़े बढ़ती है शुक्र कैसे अदा करेंगे प्रोस्पारिटी कैसे प्रोस्पारिटी होती है कि आपने किसी चीज़ को देखा उसकी दिल से तारीफ करें आप जले नहीं अगर आप जल गए तो आपने शुक्रदा नहीं करा आप दिल से उसकी तारीफ करें दिल खोल के उसको एप्रिशेट करें और देखें आस परोस में कि कारे देखें कितनी अच्छी अच्छी हैं लोगों के पास घर देखें, बंगले देखें, पैसे देखें, बिजनस देखें तो इन चीजों को देखें और आपके पास धेखें कि आपके पास कौन कौन सी क्वालिटीज हैं आप कौन कौन सी चीज़े ऐसी हैं जो आपको दुसरों से आपके पास Mind है, Hight है, Personality है, सेहत है सबसे important है ना Health है आपके पास बच्चे हैं जिनके पास बच्चे नहीं आप उनसे पूछिए कि बच्चे बहुत बड़ी चीज़ हैं बच्चे आपके सबसे बड़ी एसेट्स हैं है ना तो इस चीज़ को समझना है तो प्रोस्पारिटी एडिट्यूट क्या है कि जो भी चीज़ आपको दिखे उसकी दिल खोल के तारीफ करें कि वाओ शांदार जबरदस्ट किसी ने वीडियो च्छी बनाई उसकी तारीफ कर दें कमेंट में लिखके भी कर दें लाइक भी करें सारी चीज़े करें हो सकते तो शेयर भी कर दें यह होता प्रोस्पारिटी एडिट्यूट जले नहीं देखके कोई गाली ले आया जल गए आप देखें लोग अकसर देखते हैं अगर किसी दिन आप अच्छी ड्रस पहने कहते हैं कर यार काइटून बने घूम रहे हो कर यह कपड़े पहने इसका मतलब वो जल गए हैं प्रोस्पारिटी एडिट्यूट अगर आप चाते हैं कि आपकी लाइट में समरद्धी आए प्रोस्पारिटी आए पैसा आए अच्छी चीज़े आए क्योंकि देखे हैं अगर अधेरा होगा जहां पर तो वहां रोश्णी नहीं होगी और जहां रोश्णी होगी वहां अधेरा नहीं टिकेगा दिन है तो रात नहीं रात है तो दिन नहीं अच्छा होगा तो बुरा नहीं अंदर है तो बाहर नहीं जो चाहते हैं कि वो आपकी लाइफ में हो जाएं आजाएं अच्छी चीज़े उनकी प्रशंसा करें उनकी तारीफ करें दिल से बिना जले किसी का अच्छा मॉबाइल देखा तो जले नहीं उसकी तारीफ करी दिल से कि वाव बहुत अच्छा मॉबाइल है गुड किसी की कार देखी अच्छी तो जले नहीं जल जाएंगे आप तो फिर आपके पर लाइफ में वो चीज नहीं आपाएगी prosperity attitude जो चीज़े आप चाहतें कि आपकी life में हो उनकी दिल खोल के तारीफ करें उनको शुक्र अदा करें कि भगवान ने कितनी अच्छी सारी चीज़े लोगों को दे रखी किसी का घर देखा तो भी खुश हो गए बन रहा है मकान वे अच्छा सा उसको बनाएं help करें prosperity attitude का मतलब है किसी चीज़ को बिगाने नहीं अच्छी है उनका सुबा उटके 10-15 मिनिट का शुगरदा करें कि आप देखें कि आपके पास कौन कौन सी चीज़े हैं कौन कौन सी आपके पास qualities हैं कौन कौन सी चीज़े आपके पास possible है मेरे एक student आया एक टाइम पर थोड़ा से डिप्रेस हो गया था तो मेरे एक student आया उन्होंने मुझे बताया कि sir आप जिन्दा तो हैं उनके husband को किसी ने गोली मार भी थी उन्होंने मुझे का कि sir आप इत्ली tension मत लीजिए क्योंकि आप जिन्दा तो हैं मेरे पास तो मेरे husband हैं ही नहीं जो कुछ कर सकते तो मुझे लगा यार यह तो सबसे बड़ी अच्छी चीज है कि अभी मैं जिन्दा हूँ मैं सब कुछ कर सकता हूँ तो छोड़ छोड़ी चीजों पर tension नहीं लेना है prosperity attitude का मतलब है कि जो चीज़े आपके पास अच्छी है समर्दी वाली है जैसे आपके पास mind है आपके body है है ना आपके अंदर talent है आपके अंदर skills है आपको supportive family है आपके अच्छी wife है आपके बच्चे है है ना supportive बच्चे है आपके family members है माबाप है उनको देखके आप शुक्रदा करें तो prosperity attitude का मतलब है जो चीज आपके पास अच्छी है समर्दी वाली जो अच्छी चीज़ें उनको और जो दुसरों के पास है उनका सब कर शुक्रदा करें उनको धन्यवाद दें थैंग गॉड बोलें कि आप जिन्दा हैं अभी अभी मरें नहीं